नमस्कार दोस्तो मेरा नामे संजोय मैं पिछले साथ दिनों से इस OPPO F27 Pro Plus को यूज कर रहा हूँ इवेन इस फोन का मैंने एक्स्ट्रिम में वाटा टेस्ट भी किया था इदने दिनों में फोन मुझे कैसा लगा है वाटा टेस्ट करने के बाद हाल फिलाल में फोन में कुछी प्राब्लेम आ रहा है की नहीं A2ZY डिटल में इसकी वीडियो करेंगे इसी वीडियो में तो चलिए सबसे पहले सुरुआत करता हूँ इसकी हाइलाइट जो फीचास भाई IP69 रेटिंग के बारे में पहले मैंने इस फोन को वान लेटर पाने के अंदर फाइब मिनिट के लिए छोड़ दिया था देन मैंने चेक किया यहापर कुछ भी प्राब्लेम नहीं आये उसके बाद फोन के ओपर मिट्टी डाला और उसको अच्छी तरीके से क्लीन भी किया देन मैंने चेक किया फोन पॉपर में काम कर रहा है लाश्ट में फोन को पॉकेट में लेका स्वीमिंग भी किया था तो यह सारे चीज़ करने के बाद आभी भी फोन में मुझे कुछ भी प्राब्लेम नहीं मिला है इसका बैक पैनल फीगें लेडर का है यह पर पानी गिरने के बाद भी इसका बैक 20,000 रूपिस में लांच कर दिया है अब अगर रियल लाइफ में इसका वाटर टेस्ट है एंड इसका डिरूबलिटी टेस्ट देखना चाहते हो तो आप ओपो की स्टोर में वीजिट करना ही यार उदार जो सारा सेलार है ना ऐसे भाई को गिरा के टेस्ट करके बताएगे चल्क dependency बहुत हुआ है इतने दिनों से फोन जो मेरे हातों से बहुत बार गिर गया फिर विकष्पुले में एक भी क्रैसिस नहीं आयाये इसका स्फ एख ही रिज़ान है इसके डिस्प्ले में प्रोटेक्स आने और लेदर्वेक का एज इस मुझे अच्छा लगता है जब गंदा होता है इजी लिए पानी से वास कर सकते हो इवेन लेदर्वेक फोन जो है ना हातों में जादा स्लीप भी नहीं करता है यह फोन बहुत पतला है दोनों साइट से कर्व है इन हैं फिल्ट भी मुझे बहुत ही अच्छा लगाए इवेन इसका बैक पैनल भी पिछे से दबता नहीं है और तो फोन का वेट सिर्फ 178 ग्राम का है इसका डिस्प्ले का साइज भी बड़ा रखा है एमॉलेट पैनल है डिस्प्ले का बेजल और चेन भी छोटा रखा है 3D कर डिस्प्ल स्किन में काम करता है जब आप आप को ओपेन करोगे आप के अंदर 90 हर्स में या 60 हर्स में चल रहा है लेकिन इसका ब्राइनेस अच्छा रखा है अब डाइस अलाइट में इस फोन को आराम से यूज कर सकते हो वेल कॉंटेंट देखने के लिए इसका डिस्प्ले मुझे ब फूल वॉलिम जब आप करोगे यहांपा 300% वॉलिम हो जाता है और 300% वॉलिम में यहां पर सांट्रेव फटता है वैल इस फोन में सिकूरिटी के लिए इंडिस्पे फिंगर की सेंसर जो हर बार एकुरेट और अच्छे तिरिकर से काम भी करता है इवेन आपका हाथ गिला और यह फिर भी यह अनलोक कर लेता है लेकिन इस फोन में जो हैप्टिक मोटोर्स है ना यहां पर कॉस्ट काटिंग क्या है ओपो बालो ने घुर घुर बाला मोटोर यहां पर नहीं दिया है प्राइस जाता है वो चीस तो देना चाहीं था बागि इसमें 5G नेटवर्ट ट इस फोन में डेरिकेटट पॉक्सिमेटी सेंसर है लेकिन इस फोन में आप SD कार्ड को यूज में कर सकते हो और इसमें जो डूएल माइक है वो नौइस को बहुत ही अच्छी तरीके से कैंसलिंग भी कर लेता है और इस ओको एप 27 Pro Plus में AI के रिलेक्टेट धेर सारी फीचास भी मिल जाएगा दो फीचास मुझे इंटरेस्टिंग लगाए जैसे कि आप इस फोन से कोई भी फोटो क्लिक करते हो और आप चाहते हो आपके फोटो फ्रेम में फाल्तु चीज आ गया है उसको आप बहुत स्मार्ट तरीके से AI के जरी इरिस कर सकते हो और तो अब इसकी ग गेमस भी मिल जाता है धेर सारी पूस्ट नोटिफिकेसन आता है यह ओपो का आदत है मुझे लगता है 25,000 के उपर में जो सारा फोन आता है ओपो की तरफ से तो उसमें यह सारी चीज नहीं देना चाहिए फिर भी आपका क्या ओपीनियन है आप मुझे कॉमेंट में अच्छा नहीं है इतने दिनों में एक नॉर्माल यूजर के हिसाफ से ही है कि हेवी यूजर के हिसाफ से इसका पार्फोमेंस मुझे बहुत ही अच्छा लगाए अब यहाँ पर देख सकते हैं इसका स्टोरेंस में 80% से भी ज्यादा भर चुका हो और यहाँ पर आप देख करने के लिए इस फोन के साथ मैंने OnePlus Nord 3 का स्पीड टेस्ट किया था और यहां पर आप देख सकते आप ओपनिंग स्पीड के मामले में यह फोन पीचे से नहीं रहा है दिन मैंने 60 एपिस में BGM को खेल पाओगे 60 एपिस की हिसाब से अगर आप लो ग्राफिक सेटिंग्स में एक घंटे के लिए गेम प्ले करते हो तो आपको अच्छा पाफ्रोमिंस मिलेगा इससे ज्यादा अगर आप खेलने के लिए कोसिस करोगे तो इसका एपिस ड्रॉप होगा इवेन गेम में आपको फ्रेम ड्रॉप मिलेगा आप अगर गलती से इस फोन में हाई ग्राफिक सेटिंग्स में गेम प्ले करते हूँ तो एक दो मैच के बाद इसका फ्रेम ड्रॉप जो हो जाता है इतने दिन इस फोन को यूज़ करने के बाद मुझे ए तो पता चल गया है यह फ और साइब मेरे पास है रएक रैम ज्रॉप आन। मूझें बहुत ही अच्छा लगा में लेकर पार वाइसमें जो फाव से बैटरी डेंटेट्स दिया था तो यहां पास six hours को skin on time battery backup मुझे मिला है इसका battery backup सही है लेकिन इसका charging speed मुझे सही नहीं लगा है क्योंकि inbox आता है 80 watt का adapter लेकिन इस फोने 67 watt को support करता है और चार्ज होने के लिए 59 मिनिट का time मुझे लग गया है अच्छी बात है charging के दोरान phone ज्यादा heat भी नहीं करता है ऐसी इस phone में smart charging का फिचास है तो phone over charge होने का खत्रा नहीं है अब के मान में जुरूए question आ रहा है क्या ये phone over heat होता है इसकी heat को test करने के लिए मैंने सबसे पहले 30 मिनिट के लिए इस phone में CPU thoughtling को run किया था और यहाँ पर आप देख सकते हो 44 degree Celsius heat हुआ है then मैंने 24 मिनिट के लिए 4K में 30 से वीडियो को record कर रहा था और यहाँ पर आप देख सकते हो 47 degree के आसपास में ये phone heat हुआ है ये था phone का max heat temperature तो अगर आप ऐसे phone को use करते हो तो ऐसे कुछ heat होता है phone में ऐसे नॉर्माल यूज में phone ज्यादा हिड़ नहीं होता है मैंने आपको पहले बता है एक्स्ट्रिम लेवल में टेस्ट किया था ऐसा को टेस्ट नहीं करता है वाई फोन के साथ वैल इतने दिन यूज करने के बाद इस पून में जो चीज़ मुझे सबसे बुरा लगा है वह इसकी कैमेरा इस फोन प्राइस सेग इस कैसा है चले मैं आपको बताता हूँ इसके बैक कैमरा से आप मैक्सिमाम 4K में 30 वीडियो को रेकॉर्ड कर पाओगे यहां पर वायस नहीं है तो स्टेवल वीडियो रेकॉर्ड नहीं करता है लेकिन कैमरा में आल्ट्र स्टैडी मूट मिलता है जिसको अन करने के बाद स्टेवल वीडियो रेकॉर्ड कर पाओगे फूल इसटी सिक्स्टी पिस में सेल्पी कैमरा में स्टेवल वीडियो रेकॉर्ड नहीं करता है उसके साथ यहां पर डीटेलिंग भी कम आता है देन इस फोन में मैंने नाइट में और दे में बहुत सारी सेंपल लिया आप यहा और भी बेटर हो सकता है नाइट में फिर भी देखो यार इसमें डीटेलिंग थोड़ा सा कम आ रहा है लाइट को थोड़ा सा कम कैप्चार कर पा रहा है जब आप डे में फोटो क्लिक करोगे यहां पर काला टोन बहुत ही अच्छा लगा है यह नाचरल है ज्यादा कालन भ होती घहाता है और आधे यहां टार्क फोटो करता है सेल्थी केमेरा में वी कवर देखा सेलधी केमेरा में स्कीन को ज्यादा स्थोट कर दे रहा है चैमरा से प्रश या अफ्यू सब्सक्राइफ्स सब्सक्राइब का मार्केटिंग से धिरूर्ट के लिए इसके इलावा इस फोन में और कुछ अच्छा नहीं मिलता है प्राइस के सबसे जैसे कि अगर आप गेमिंग के तरफ देखोगे तो इससे भी बेटार गेमिंग फोन आपको मिलेगा कैमेरा इससे भी बेटार फोन मिले का मुझे पूरी उमीद है एक वीडियो आपको प्रसंदाय होगा अगर आपको एक वीडियो थोड़ी से भी हेल्पुल लगाए तो इक लाइक करके चानल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जूड़े रहे हैं